है? अभी तो शेर बाड़े Pawan Singh. अंकल कोई कैसे हो सकता है? अभी तो शेर बाड़े Pawan Singh. पब्लिक कहा क्या नहीं ना, तो ये सब अपना स्टारडम को बनाने के लिए अपना एकदम अपना उम्र कोई देख नहीं रहा है, क्या किसका उम्र है, सब पब्लिक तो सब कुछ जानती है ना। एकरा से पब्लिक को सब समझ में आ गया है कि सब ये सब चर्चा के खातिर तिकड़मबाजी होता तो चर्चा में रहे खातिर लोग ऐसे बात बोलत रे।
Bhojpuri के शेर है Pawan Singh. khesari lal yadav अपनी टीआरपी के लिए Pawan Singh पर कुछ भी बोलते रहते हैं। khesari lal yadav को अपनी उम्र देखनी चाहिए, अंकल तो वो बिल्कुल नहीं लगते हैं। ऐसे में लोग उन्हें प्यार ऐसे ही नहीं करते हैं। Pawan Singh Bhojpuri के शेर हैं। दरअसल आपको बता दें कि भोजपुरी में Pawan Singh और khesari lal yadav के बीच विवाद जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। कुछ दिन पहले khesari lal yadav ने इस विवाद की शुरुआत की थी और उन्होंने कहा था कि Pawan Singh अंकल जैसे लगते हैं। khesari lal yadav के इस बयान के बाद Pawan Singh एक स्टेज शो के दौरान उन्हें खूब सुनाया। हालांकि Pawan Singh व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं करते हैं जैसे khesari lal yadav ने किया। उसके बाद khesari lal yadav ने उन्हें जवाब दिया और कहा कि हम तो हर नौ महीना पर सोहर गवा सकते हैं, हम में इतनी ताकत है। khesari lal yadav तमाम मर्यादाओं को तार तार करते हुए Pawan Singh पर अपनी प्रतिक्रिया दी, जो हर कोई कह रहा है कि उन्हें इस तरीके से नहीं बोलनी चाहिए। इस बीच बता दें कि भोजपुरी के एक बड़ा चेहरा गुंजन सिंह, उन्होंने khesari lal yadav के इस बयान का विरोध किया है और कहा है कि Pawan Singh Bhojpuri के शेर हैं। Pawan Singh ने भोजपुरी में जो किया है वो लोग सोचेंगे। khesari lal yadav ने जो कुछ कहा है, बात अंकल की हो, ऐसे में उनकी उम्र जितनी है, लोग आखिर क्यों प्यार करते हैं? आखिर वो उतना करते हैं तभी लोग उन्हें प्यार करते हैं। अंकल तो वो हमें कहीं से नहीं दिखते हैं। khesari lal yadav या उन जैसे लोग अपनी टीआरपी बटोरने के लिए जो है वो उन पर बयानबाजी करते रहते हैं। लोगों को अपनी फिल्म और गाने पर ध्यान देनी चाहिए, लेकिन आज की तारीख में लोग विवाद में रहना चाहते हैं, लोग विवाद को क्रिएट करते हैं और यही बड़ी वजह है कि भोजपुरी में वर्तमान जो परिस्थिति बनी है वो इन्हीं कारणों से बनी है। गुंजन सिंह ने khesari lal yadav का सीधा विरोध किया है और कहा है कि जो कुछ भी कहा है वो बिल्कुल ही गलत कहा है। Pawan Singh Bhojpuri के शेर हैं और रहेंगे। आपको बता दें कि भोजपुरी इंडस्ट्री में दो बड़े सुपरस्टार, एक Pawan Singh जिन्हें पावर स्टार कहा जाता है, दूसरी तरफ khesari lal yadav से ट्रेंडिंग स्टार भी कहा जाता है। ये दोनों का कब्जा कह सकते हैं और ये दोनों स्टार समय समय पर कुछ ऐसा बोल जाते हैं जिससे भोजपुरी में विवाद होता है। हालांकि Pawan Singh व्यक्तिगत टिप्पणी करने से जरूर बचते हैं, वो विवादों में नहीं रहना चाहते हैं, लेकिन khesari lal yadav कई बार जानबूझ कर कहें या मुंह से उनकी निकल जाती है, कुछ ऐसा निकल जाता है जिससे भोजपुरी में विवाद जो है वो शुरू हो जाता है। एक बार फिर से Pawan Singh को लेकर khesari lal yadav ने व्यक्तिगत टिप्पणी की है। हालांकि इस टिप्पणी के बाद Pawan Singh या उनके समर्थक की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई है। आमतौर पे Pawan Singh कोई भी प्रतिक्रिया देने से पहले हजार बार सोचते हैं और यही बड़ी वजह समर्थकों द्वारा बताई जाती है। लोग कहते हैं कि Pawan Singh विवाद में नहीं रहना चाहते हैं, कई बार वो अपने आप को रोक नहीं पाते हैं और स्टेज से बोल जरूर देते हैं, लेकिन कभी भी विवाद की शुरुआत Pawan Singh नहीं करते हैं। Pawan Singh को लेकर इशारों इशारों में नामर्द भी कहा khesari lal yadav ने, यहाँ तक ये भी कहा कि लोग मर भी जाएंगे तो भी सोहर नहीं गवा पाएंगे, हम में इतनी ताकत है कि हर नौ महीने में सोहर गवा देंगे। तो इन बातों को लेकर लगातार एक बार फिर से भोजपुरी में विवाद शुरू हो चुका है। लेकिन GunjanSingh ने सीधे सीधे कहा कि जो कुछ भी कहा है वो बिल्कुल गलत कहा है। Pawan Singh इंडस्ट्री का शेर है और आगे भी रहेगा, लोग उन्हें चाहते हैं, प्यार करते हैं, किसी के कहने से कोई अंकल नहीं हो जाता है। पहले लोगों को अपनी उम्र एक बार खुद देखनी चाहिए। दर्शकों का क्या लगता है, आपको क्या लगता है कि वाकई में भोजपुरी में अपनी टीआरपी बटोरने के लिए लोग इस तरीके से विवाद करते हैं? अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स बॉक्स में जरूर रखें।